हलो गाइज आज मैं आपको बताने वाला हूँ पांच चीजे इस गाड़ी की बारे से जो मुझे बहुत अच्छी लगती है पहला तो इसका प्राइज इस प्राइज रेंज में इतना कुछ फीचर किसी कार पर नहीं मिल सकता ठीक है सबसे पहले तुम आपको बताता चलू इ इसकी चाबी है बहुत सेक्सी लगती है मेरे को पता नहीं क्यों यह रही इसकी चाबी यह जो इसकी चाबी है यह चाबी का मैं फैन हूँ भले बड़ी है बट सेक्सी है जब इसके कवर को उतार दोगे तो बहुत पतली है जेब में रखोगे तो पता ही नहीं चलता कि आप चाबी रखे हो ऐसा नहीं लगे कि बहुत बचन है और दूसरा इसका जो मीटर है डिजिटल इस प्राइज रेंज में नहीं मिल सकता कि यह जब स्टार्ट होती है देखो कितनी अच्छी लगती है कैमरा में तुतना आपको वह नहीं होगा जब आप रियल में देखोगे तो आपको पता चलेगा हाँ क्वालिटी है और जैसे आपन मौड चेंज करते हैं तो यह जो चेंज होता है यह मेरे दिल को सुकून देता है एडोर खुला है बोलते है उसका दिखारा मैं आपको एक से मज़र लगता है यह एको मोड पे डला हुआ है यह नॉमल है और यह स्पोर्ट है सबसे अच्छा लगता है मेरे को पता नहीं क्यों इसमें जो रैड रैड साता है गाड़ी चलाने पर बहुत मजाता है यह दो हो गया और तीसरा जो यह डेश्बोर्ट से होता हुआ जो नी आज दिखाता हूं यह सीरिया को में यह दिखिए जो यहां तक जाता है नेक्सोन पे भी आती है बट नेक्सोन महंगी है यह उससे कम किया यह जो है कि में को थोड़ा थोड़ा ब्यम डबलू का लुक देता है पता नहीं क्यों और भी मैं बहुत सारी गाड़ी देखा इस प्राइज में नहीं मिल सकती और तीसरा हो गया इसका मीजिक सिस्टम तीसरा नहीं सोरी चौथा हो गया जो हर्मन का आता है एक नंबर साउंड क्वालेटी है सच बता रहा हूँ एक नंबर साउंड क्वालिटी है आपको इसका भी वीडियो मिलेगा बहुत जल्द ठीक है और पांचवा हो गया हमारा एलाई वील यह एलाई वील इस प्राइज रेंज में तो में को साइदी लगता है सोलाईन जी का है यह बट में को बहुत सुन्दर लगता है मैं तो सोचा था बेस मॉडल लूँगा यह सब कराऊंगा बट में को यह मिल लिया मैं अपने गाड़ी से फुल साटिक फाय हूँ ठीक है आज का वीडियो बस इतना ही था थैंक यू सो मच